नमस्कार आप देख रही हैं गितांश टीवी प्रस्तुत हैं समाचार डंड़ाई से समवादाता बिंदु कुमार के रिपोर्ट डंड़ाई प्रखन में कुल 75.93 प्रतिशत वोटिंग के साथ शांधिपोर माहौल में संपन हुई चौथे चरण का चुनाव डंड़ाई प्रखन शेत्रों में त्रिस्तरिय पंचाचुनाव 2022 के चौथे चरण का शुकुरवार को 127 बूतों पर 75.93 प्रतिशत वोटिंग हुई वोटिंग का कारे सुबह 7 बजे से शुरू कर दिया गया 3 बजे तक समाथ किया गया जानकारी देते हुए प्रखन निर्वाची पददिकारी चौना राम हेब्रम ने बताया कि प्रखन के 127 बूतों पर कुलपी 75.93 प्रतिशत वोटिंग हुई है जिनमें 36,440 मतदाताओं ने मतदान किया है कहीं भी आपनी अगटना की सूचना नहीं मुली आपको बता दें कि गाउं के सरकार चुनने के लिए सुबह से ही काफी उत्साहित थे लोग पहले सुबह से ही मतदान किंद्रों पर पहुचने शुरू हो गए दो पहर तक मतदाताओं का मतदान के इंद्रों पर काफी भीड रही लेकिन दिन के एक वजे के बाद ना के बरापर भीड रही अपने मतदिकार का महत्व देते हुए शेत्र के बुज़ुर्गों और विकलांग व्यक्तियों ने भी मतदान किया वहीं कई मतदान के इंद्रों पर पहली बार युवा युवती मतदाताओं ने मतदान किया और भूतों पर गाओं के सरकार चुनने के लिए मतदाता काफी उत्साहित नजरा शांती विवस्था बनाए रखने के लिए पुलिस बहल और मतदान कर्मी भी काफी सक्रिय दिखे कि चांदी अदे खांधन र . . झाल झाल कर लूँ को, तो इस बींद आपक डिए,सिता कर रादे नच्छा। अज्यों कर देखे लग कर देखे लादी कर दो कर दो कर दो रांची एलुमेनियम वर्क्शॉप एलुमेनियम से संबंदे सभी परकार के कारे किये जाते हैं हमारा पता है कचहरी रोल ब्लॉक के सामने नगवाम फार्ट नमबर आर गड़ा जारखन लुबी है जहाँ पानी है बहाँ अधिक्रेत विक्रेता शिरी लक्ष्मी इलेक्ट्रिकल्स लक्ष्मी मार्केट सही जना मोर गड़ा